आज हम लोग करेंगे SiteCountry वेब होस्टिंग का detailed review. हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं वेब होस्टिंग रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। SiteCountry के बारे में मुझे इतनी रिक्वेस्ट आई है पिछले तीन चार महीने में, जो भी वेब होस्टिंग वाले वीडियोस थे उसमें कोई ना कोई कमेंट आ ही जाता था कि SiteCountry का review करो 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 करो। सो फाइनली यहाँ पर मैं इसका review करने जा रहा हूँ और सिर्फ एक प्लान का नहीं, दो प्लान का नहीं, टोटल मैंने यहाँ पे तीन प्लान्स लिए हैं जिसकी मैंने टेस्टिंग करी है, डिटेल टेस्टिंग करी है, load test, speed test सब कुछ करके देखा है। उसके बाद यहाँ पर मैं review कर रहा हूँ और आपको ये भी बताऊँगा कि अगर आपको SiteCountry लेनी चाहिए तो कौन सा प्लान आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। SiteCountry कंपनी के बारे में बात करें तो ये काफ़ी नई कंपनी है एंड ये 2020 में ही स्टार्ट हुई थी। और जो इनका अबाउट अस पेज है यहाँ पर आपको सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है और इनके टीम के बारे में यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, किसने फाउंड किया है, कौन-कौन यहाँ पे मेंबर्स है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी और रिसर्च करी and then I stumbled upon this LinkedIn. LinkedIn पे यहाँ पर इनके कुछ एम्प्लॉयज़ मुझे मिले हैं जिसमें से आदित्य श्रीवास्तव जो है वो शायद से इनके फाउंडर है, इनका ये कहना है यहाँ पे लिंक्डइन पे, तो मोस्ट प्रॉब्ली यही होंगे। एंड इनका यहाँ पे थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है ए डब्ल्यू एस में और पाँच साल का एक्सपीरियंस है यहाँ पर और आई I T Madras से यहाँ पर ये पढ़े हुए हैं। और जो इनकी यहाँ पे बाकी टीम है उनके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है जितना मैंने अभी तक देखा है। सो इनकी टीम मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं लगी है और मेरी रिसर्च के अकॉर्डिंग इनको कोई फंडिंग भी नहीं मिली है अभी तक। ये लोग एक सेल्फ फंडेड कंपनी ही है। हालांकि अगर ये लोग यहाँ पर अपने अबाउट अस पेज में अपनी टीम के बारे में दे देते, थोड़े ट्रांसपेरेंट हो जाते कि ये फाउंडर्स है, ये सारे लोग इसमें काम कर रहे हैं, ये हमारी कोर टीम है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। क्योंकि अगर नई वेबसाइट है तो यहाँ पर आपको अपनी जो ब्रांड है उसको एस्टैब्लिश करने के लिए जो उस ब्रांड के पीछे जो लोग हैं उसके बारे में बताना तो चाहिए। टेस्टिंग पैरामीटर्स के बारे में बात करूं तो इनके पास बहुत सारे यहाँ पे प्लान्स है। पब्लिक क्लाउड है, प्रीमियम क्लाउड है, इलाइट क्लाउड है, वीआईपी है, रीसेलर है। तो यहाँ पर मैंने ये जो तीन है पब्लिक, प्रीमियम, इलाइट, इन तीनों में से मैंने एक एक प्लान लिया है। पब्लिक क्लाउड में मेरे पास यहाँ पे सैपलिंग वाला प्लान है, इस पर मैंने ये वाली वेबसाइट सेटअप करके रखी है। Then next जो है मेरे पास वो है इनका प्रीमियम क्लाउड। प्रीमियम क्लाउड में मैंने यहाँ पे लिया है टर्बो वाला प्लान एंड ये वाली वेबसाइट प्रीमियम क्लाउड पे सेटअप है। Then we have the third one that is elite cloud. Elite cloud में यहाँ पर एंटरप्राइज वाला प्लान है मेरे पास जो कि यहाँ पर सेटअप है। ओशन डब्ल्यू पी थीम है, जिम टेम्पलेट का यूज़ किया है, एलिमेंट और बेस्ड ये थीम है। एंड कैशे के लिए लाइट स्पीड सर्वर्स का यहाँ पे यूज़ किया गया है, तो light speed cache plugin default settings पे मैंने यूज़ किया है अपने सारे टेस्टिंग के लिए सारी वेबसाइट्स के ऊपर। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम की बात करूँ तो India में आपको कम मिलेगा और जैसे जैसे आप लोग दूर जाते आओगे यूएस में, जर्मनी में सर्वर रिस्पॉन्स टाइम थोड़ा बढ़ जाएगा। यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करूँ तो जैसे हम लोग लॉगिन करेंगे आपको इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस दिखाई देगा। जो भी आपके एक्टिव प्लान है वो यहाँ पर आ जाएंगे।
देन जैसे ही हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे पैनल ओपन हो जाएगा और जैसे ही आप लोग नीचे जाओगे यहाँ से आप लोग अपने अकाउंट वगैरह को मैनेज कर सकते हो। सारी जो आपको सी पैनल में जो सारी चीज़ें मिलती है वो यहाँ पर मिल जाएगी। सी पैनल यहाँ पे नहीं है, जैसे आप लोग कंट्रोल पैनल पे क्लिक करोगे तो आपको डायरेक्ट एडमिन के ऊपर लेके चला जाएगा। पहले सी पैनल इनके पास था, देन इन्होंने यहाँ से सी पैनल को कम्प्लीटली रिमूव कर दिया है क्योंकि सी पैनल की प्राइसिंग यहाँ पे अभी रिसेंटली इंक्रीज हो गई है और वो कंटिन्यूसली इंक्रीज होती ही जा रही है। तो अच्छी बात है, प्राइसिंग नहीं इंक्रीज करके इन्होंने जो इंटरफेस है उसको ही चेंज कर दिया है। और जो डायरेक्ट एडमिन है it is also good, cPanel जैसा ही है और यहाँ पर भी आपके सारे काम हो जाएंगे। स्पीड के बारे में बात करूँ तो मैंने यहाँ पे तीनों वेबसाइट्स पे स्पीड टेस्ट करके देखे। बैंगलोर से पब्लिक क्लाउड पे मुझे जो स्पीड्स मिली है वो है 1.15 सेकेंड्स की। देन जो इनका प्रीमियम था उस पर भी मुझे 1.151 सेकेंड्स की मिली है और देन जो इनका एलाइट था उस पर 935 एम एस की मिली है। तो स्पीड यहाँ पे तीनों पे ही काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। हालांकि आई वॉज एक्सपेक्टिंग, क्योंकि India में इनका डेटा सेंटर है तो यहाँ पे अंडर वन सेकेंड मुझे तीनों प्लान्स में मिलनी चाहिए थी। मुझे सेम रिसेंटली होस्टिंगर पे भी अंडर वन सेकंड मिली थी, यहाँ पे सिर्फ मुझे under one second elite plan पे मिल रही है और बाकी दोनों पे थोड़ी ऊपर है, बट ठीक है, प्राइस के हिसाब से इतना चलता है। Speed is still good. और जब मैंने यहाँ पर न्यूयॉर्क से टेस्ट किया तो मुझे यहाँ पे स्पीड मिली 8.96 सेकेंड्स की। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कोई सीडीएन आपको एक्टिवेटेड नहीं मिलेगा। अब अगर मैं इसके अप टाइम के बारे में बात करूँ तो मैंने तीनों प्लान के यहाँ पे अप टाइम भी चेक किए हैं। पब्लिक क्लाउड के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे मुझे मिला है 105 लास्ट 105 दिन का 99.88%। It is decent, थोड़ा यहाँ पे इंप्रूव हो सकता है, लेकिन जिस प्राइस पे आ रहा है उसके हिसाब से ये ठीक है। Then we have the turbo plan. Turbo plan भी मैंने यहाँ पे लास्ट 105 दिन से टेस्ट आउट कर रहा हूँ और यहाँ पे मुझे 99.99% मिला है, विच इज़ रियली गुड। ये अप टाइम काफ़ी अच्छा है। देन एलीट प्लान के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे अप टाइम मुझे मिला है 99.82% which is not that good. Elite plan है, इतने पैसे मैं इसके दे रहा हूँ तो 99.82% से काम नहीं चलेगा, 99.93 एटलीस्ट होना चाहिए मेरी ओपिनियन में। तो इसका अप टाइम मुझे अच्छा नहीं लगा है इस प्लान का, बाकी दोनों प्लान के सही हैं। load test के बारे में बात करूं तो यहाँ पर मैंने 50 वर्चुअल यूजर्स भेजे अपने तीनों प्लान के ऊपर देखने के लिए कि ये कैसा लोड हैंडल करेंगे। तो जो यहाँ पे पब्लिक क्लाउड के मुझे रिजल्ट्स मिले हैं वो काफ़ी अच्छे मिले हैं। 9313 रिक्वेस्ट भेजी, कोई भी फेलियर नहीं हुआ है। पीक रिक्वेस्ट भी यहाँ पे 50 टच कर गई और जो रिस्पॉन्स टाइम है वो भी यहाँ पे ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं हुआ है। सिर्फ एक बार ये ऊपर गया था 15 से यहाँ पे 329 पे गया था, बस बाकी टाइम ये पूरा नीचे ही था। तो ओवरऑल जो इसका लोड परफॉर्मेंस है वो अच्छी है ये वाले प्लान की। देन आता है हमारे पास टर्बो प्लान। टर्बो प्लान पे समहाउ मुझे यहाँ पे load test काफ़ी पुअर मिला है, आई डोंट नो वाई। लेकिन जो इसका रिस्पॉन्स टाइम था वो देखिए आप लोग, रिस्पॉन्स टाइम यहाँ पे मेरा 7400 एम एस टच कर गया है, इतना ज़्यादा यहाँ पे मेरा रिस्पॉन्स टाइम हो गया था। और जैसे जैसे मेरे वर्चुअल यूजर्स बढ़ रहे थे वैसे वैसे रिस्पॉन्स टाइम भी काफ़ी इंक्रीज हो रहा था। इनफैक्ट पीक रिक्वेस्ट तो यहाँ पे 7 के ऊपर भी नहीं गई है और रिक्वेस्ट मेड भी यहाँ पे काफ़ी कम है। तो कुछ ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही है मेरे टर्बो प्लान की। इससे अच्छी परफॉर्मेंस तो जो इनका पब्लिक क्लाउड वाला प्लान था उसकी थी। देन यहाँ पे एलीट प्लान के बारे में बात करूँ तो एलीट प्लान एज एक्सपेक्टेड उसकी जो परफॉर्मेंस थी वो काफ़ी अच्छी थी, रिस्पॉन्स टाइम भी कम था, पीक रिक्वेस्ट भी फिफ्टी टच कर गया और रिक्वेस्ट मीट भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी है, कोई इश्यूज नहीं आए मुझे एलीट प्लान पर। तो public cloud and elite cloud के लिए मुझे काफ़ी अच्छे load test रिजल्ट देखने को मिले हैं। कैशे प्लगइन्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे क्योंकि लाइट स्पीड सर्वर्स का यूज़ किया गया है तो आपको लाइट स्पीड कैशे प्लगइन्स मिल जाएंगे। और डेटा सेंटर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलते हैं India, सिंगापुर, यूएस और यूरोप के डेटा सेंटर्स। डोमेन नेम की बात करूँ तो यहाँ पर आपको फ्री में डोमेन नेम मिल जाएगा अगर आप लोग प्रीमियम या फिर एलीट क्लाउड का ईयरली प्लान लेते हो तो। और टेम्पररी यूआरएल के बारे में बात करूं तो वो आपको नहीं मिलता है बाय डिफॉल्ट, लेकिन आप लोग सपोर्ट टीम से बोल के टेम्पररी यूआरएल ले सकते हो, सपोर्ट टीम यहाँ पर आपको हेल्प कर देगी। सीडीएन की बात करूं तो यहाँ पर सीडीएन मेंशन है इनकी वेबसाइट पे, लेकिन वो सीडीएन आपको क्विक डॉट क्लाउड की तरफ से मिलेगा जो कि हर लाइट स्पीड सर्वर वाली वेबसाइट के ऊपर रहता है। एंड क्योंकि यहाँ पर ये लोग एंटरप्राइज सर्वर्स यूज़ कर रहे हैं तो जो आपको फ्री सीडीएन मिलेगा वो रहेगा लाइट स्पीड एंटरप्राइज का टेन जी बी का per month for free. Backups की बात करूं तो यहाँ पर आपको जेट बैकअप के थ्रू बैकअप्स देखने को मिल जाएंगे। कंट्रोल पैनल पे यहाँ पर हमें नीचे आ जाना है, जेट बैकअप्स पे यहाँ पर आप लोग बैकअप्स अपने मैनेज कर सकते हो। ऑटोमेटेड यहाँ पे बैकअप्स ले लेता है एंड ऑफ साइड यहाँ पे बैकअप स्टोर होते हैं जो कि रहते हैं एस थ्री स्टोरेज के ऊपर। पब्लिक क्लाउड प्लान पे यहाँ पर आपको पाँच दिन का बैकअप मिलेगा और इलीट और प्रीमियम प्लान्स के ऊपर आपको सात दिन तक का बैकअप देखने को मिलेगा। सपोर्ट की बात करूँ तो it was good in my experience. Live chat support है यहाँ पर जो कि मेरे एक्सपीरियंस में फास्ट था। टिकट सपोर्ट भी इनका फास्ट है और जो सपोर्ट इन्होंने मुझे प्रोवाइड कराया that was also good. In fact यहाँ पे वो इमेजेस प्रोवाइड करा के मुझे गाइड कर रहे थे कि कौन कौन से स्टेप्स आपको लेने चाहिए। और जैसे यहाँ पर फिर मैंने एक टिकट क्रिएट करी थी, टिकट इन्होंने जल्दी रिजॉल्व कर दी थी। एंड this ये एक मेरा एडमिन पैनल था जिसमें यहाँ पर मुझे नीचे पैनल ही नहीं दिख रहा था, तो ये एक वैसे बहुत बड़ा ग्लिच है कि यहाँ पर यूज़र इंटरफेस से मेरा जो एडमिन पैनल है वही गायब हो गया, मैं एक्सेस कैसे करूँगा। तो जब मैंने उसकी भी रिक्वेस्ट करी थी तो चैट पे मैंने रिक्वेस्ट करी थी, लेकिन चैट पे मुझे उसका नहीं मिला, फिर उसकी टिकट क्रिएट करी थी, देन अगले छः घंटे में ये वाली प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई थी। तो ओवरऑल इनका सपोर्ट अच्छा है, लेकिन थोड़े बहुत आपको ग्लिचेस इनकी वेबसाइट के ऊपर देखने को मिल सकते हैं। इनोड काउंट की बात करूं तो जो मेरा पब्लिक क्लाउड वाला प्लान था उसमें मुझे तीन लाख का मिला था, प्रीमियम क्लाउड पे तीस लाख तक का था, और जो इनका एंटरप्राइज है एलीट क्लाउड वाला उस पर मुझे कोई लिमिट नहीं थी इनोड काउंट की, which is really good. Now इससे पहले मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि SiteCountry ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके, और आपको एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा, उसके लिए भी आप लोग जाके देख सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो मेरे पास आप लोगों के लिए स्पेशल ऑफर है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जैसे ही आप लोग यहाँ पे लिंक पे क्लिक करोगे इस पेज के ऊपर आप लोग आ जाओगे, या जैसे ही यहाँ पे नीचे जाओगे यहाँ पर आपको डिस्काउंट कूपन कोड मिल जाएंगे।
और ये इनके प्राइसिंग है, करंट प्राइसिंग है, और जो मेरा कूपन कोड यूज़ करोगे तो आपको Extra Discount भी मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मुझे लेना है पब्लिक क्लाउड या फिर प्रीमियम क्लाउड, तो मैं एक्टिवेट डील, पहले इस कूपन कोड को मैं कॉपी कर लूँगा, देन एक्टिवेट डील पे यहाँ पे क्लिक कर लेंगे हम लोग। प्लान इनके फोर्टी नाइन रुपीज़ से स्टार्ट होते हैं, जाते हैं काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाते हैं जो इनका एलीट प्लान है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे मैं प्रीमियम क्लाउड सर्विस का देख लेता हूँ। टर्बो प्लान पे आ जाता हूँ जो कि seven hundred rupees per month है। ऑर्डर नाउ पे यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं। उसके बाद सब डोमेन के लिए फ़िलहाल यहाँ पर मैं कोई भी नाम डाल देता हूँ, जो भी आपका वेबसाइट का नाम हो आप लोग वो डाल सकते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं एक ऐसी डेमो नेम डाल देता हूँ। देन क्या देना है आपको, monthly, quarterly, semi annually, annually. जो मुझे इसकी एक बात सबसे अच्छी लगी है वो ये है कि यहाँ पर मैं मंथली भी ले लूँगा और एनुअली भी ले लूँगा तो भी यहाँ पर प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जैसे एनुअली इसकी सिक्स सिक्स सेवन है, मंथली सिक्स नाइन नाइन है। तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो एनुअली यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चार्ज कर लेते हैं, तीन साल के लिए काफ़ी कम चार्ज करते हैं। सो द थिंग इज़ कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है अगर मैं तीन साल के लिए लूँ या फिर एक साल के लिए लूँ या फिर एक महीने के लिए लूँ। अब मैं नीचे आ जाता हूँ, हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक साल का प्राइस, प्राइस सिलेक्ट कर लिया है annually. Then let's continue. Currency select कर लेनी है और प्रमोशन पे यहाँ पर हमें अपना कूपन कोड एंटर कर देना है, कृपेश प्रीमियम जो मैंने कॉपी किया था। वैलिडेट कोड पे क्लिक कर देता हूँ और ये हो गई मेरी प्राइस छः हज़ार की, जो पहले नौ हज़ार की थी अब वो यहाँ पर छः हज़ार की हो गई है, which is really good. And then new account हम लोग यहाँ पे बना लेंगे, जो भी डिटेल्स वगैरह डालनी है। जीएसटी का भी यहाँ पर ऑप्शन है, विच इज़ रियली गुड अगर आपके पास एक कंपनी हो, जीएसटी नंबर है आपके पास तो। एंड देन यूपीआई से भी यहाँ पर पेमेंट हो सकती है। बेस्ट प्लान के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे बहुत सारे प्लान से कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए मैंने सारे प्लान्स लेके देखे, टेस्ट करके देखा। अब मैं आपको यहाँ पर मेरे टेस्ट के हिसाब से जो भी मैंने एक्सपीरियंस किया उसके हिसाब से मैं आपको बेस्ट प्लान बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो सबसे सस्ता मिलेगा वो रहेगा पब्लिक क्लाउड का। इसमें आप लोग सैपलिंग या फिर ट्री प्लान ले सकते हो, दोनों अच्छे हैं। मेरे पास सैपलिंग प्लान है जिसमें मैंने सारी टेस्टिंग करी है। ट्री प्लान भी इनका अच्छा है, दोनों में से कोई भी प्लान ले सकते हो, काफ़ी सस्ते, वैल्यू फॉर मनी जो है वो ये रहेंगे। इनफैक्ट ज़्यादा ही वैल्यू आपको ये लोग प्रोवाइड करा रहे हैं इस प्राइस पॉइंट के ऊपर। देन यहाँ पर हमारे पास प्रीमियम क्लाउड है। प्रीमियम क्लाउड में मेरे पास जो टर्बो प्लान था इट इज़ गुड, लेकिन जो मुझे यहाँ पे load test के रिजल्ट मिले हैं वो अच्छे नहीं थे, तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। प्रो प्लान आप लोग लेके देख सकते हो, शायद से हो सकता है जो मेरा सर्वर है वो इतना लोड नहीं ले पा रहा हो, लेकिन बाकी ले लेंगे। तो यहाँ से आप लोग प्रो प्लान लेके देख सकते हो। और यहाँ पर आपको अच्छी खासा uptime, uptime इसका काफ़ी अच्छा था, uptime यहाँ पर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो रैम भी इसकी अच्छी है, बट load test रिजल्ट मेरे एक्सपीरियंस में अच्छे नहीं थे। देन यहाँ पर हमारे पास आते हैं इलीट प्लान में। इलीट प्लान में मेरे पास यहाँ पे एंटरप्राइज था जो कि अच्छा था, लेकिन इसका uptime इतना अच्छा नहीं था, तो आई वोंट रिकमेंड इट. लेकिन अगर आपको हैवी ट्रैफिक वेबसाइट है और आपका बजट कम है, हैवी ट्रैफिक, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आ रही है, दस दस लाख की आ रही है आपके पास ट्रैफिक, तो देख सकते हो इसके ऊपर। रिफंड पॉलिसी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको 14 डे की रिफंड पॉलिसी मिल जाएगी। माइग्रेशन की बात करूँ तो फ्री माइग्रेशन ये लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं। जो इनका पब्लिक क्लाउड वाला प्लान है, सीट पे आपको एक मिलेगा, सैपलिंग पे दो मिल जाएंगे, ट्री पे तीन मिल जाएंगे। और जो इनके प्रीमियम वाले प्लान है, लाइट पे यहाँ पर आपको दस मिल जाएंगे, प्रो पे ट्वेंटी मिल जाएंगे, टर्बो पे थर्टी फ्री माइग्रेशन मिल जाएंगे। और एलीट प्लान पे यहाँ पर एज सच कुछ लिमिट नहीं है, फेयर यूज़ के अंदर आना चाहिए।
और आपको फ्री माइग्रेशंस मिल जाएंगे। तो फ्री माइग्रेशंस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हैं। साइट बिल्डर की बात करूँ तो साइट पैड साइट बिल्डर आपको मिल जाता है जो कि अच्छा है, ईजी टू यूज़ है। सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो P H P eight point zero का सपोर्ट है, पर्ल है, पाइथन है, नोड जे एस है। सिक्योरिटी में यहाँ पर आपको इम्यूनिफाई थ्री सिक्सटी का सपोर्ट मिल जाता है जो कि एक अच्छा स्कैनर है और टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी है। अब इससे पहले मैं प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करूं, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। It really means a lot to me और काफ़ी रिसर्च करी और आप लोगों की डिमांड पर ही मैं SiteCountry का review यहाँ पर लेकर के आया हूँ। तो अब अगर मैं इसके प्रोज के बारे में बात करूँ तो ये काफ़ी अफोर्डेबल है, इनका सपोर्ट अच्छा है, डेटा सेंटर्स आपको India में मिल जाते हैं, बहुत सारे फ्री माइग्रेशंस मिल जाते हैं, यूपीआई पेमेंट का ऑप्शन है, जीएसटी इनवॉइस यहाँ से क्रिएट कर सकते हो, इनोड काउंट बहुत ज़्यादा है और load test भी यहाँ पर अच्छा था। कॉन्स के बारे में बात करूँ तो जो इसका सबसे बड़ा कॉन है वो यही है कि ये अभी एक नई कंपनी है और इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कौन इसके फाउंडर है, क्या इनकी टीम है, क्या इनको फंडिंग मिली है, क्या इनकी विजन है, कैसा कैसा इनका रोड मैप रहेगा। तो इसका सबसे बड़ा कॉन मुझे यही लगा है। सेकंड जो कॉन है वो ये है कि बहुत सारे प्लान्स हैं यहाँ पर, तो अगर कोई यहाँ पे पहली बार आ रहा है तो वो कंफ्यूज हो जाएगा कि मैं क्या लूँ और क्यों लूँ। थर्ड, इसमें जो बैकअप लिमिट है उसको इंक्रीज़ किया जा सकता है। सेवन डेज़ के लोग मैक्सिमम बैकअप लिमिट दे रहे हैं उस प्लान के ऊपर भी जो मैंने ढाई हज़ार पर महीने का लिया है, उस पर तो एटलीस्ट यहाँ पे थर्टी डे की लिमिट बनती है। और रिफंड पॉलिसी भी सिर्फ फोर्टीन डेज़ की है, बल्कि जो स्टैंडर्ड इंडस्ट्री रिफंड पॉलिसी है वो थर्टी डेज़ की रहती है usually. Now coming on to the bottom line, SiteCountry यहाँ पर काफ़ी नई कंपनी है, लेकिन जिस प्राइस पॉइंट के ऊपर जो फीचर्स ये लोग प्रोवाइड करा रहे हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। स्पीड अच्छी मिल जाती है, सपोर्ट अच्छा मिल जाता है, load test के रिजल्ट भी अच्छे थे सिवाय एक प्लान के ऊपर। बट क्योंकि ये नई कंपनी है तो अगर आप लोग इसको यूज़ करोगे तो what I will recommend is कि अपना एक बैकअप रखो एक एक्सटर्नल स्टोरेज के ऊपर, क्लाउड स्टोरेज पे रख सकते हो आप लोग, जैसे कि गूगल ड्राइव हो गया, ड्रॉप बॉक्स हो गया, वहाँ पे रखो। और पर्सनली क्या मैं इसको यूज़ करूँगा? Personally I am not going to use it for my websites, क्योंकि ये पहले तो नई कंपनी है, सेकंड मुझे यहाँ पे थोड़े बहुत ग्लिचेस देखने को मिले हैं। पर्सनली मैं नहीं यूज़ करूँगा। I will go with Hostinger, Host Armada, Kemi Cloud, Fast Comet. लेकिन बहुत सारे लोगों का यहाँ पे बजट कम होता है, बहुत सारे लोगों को सिर्फ टेस्टिंग के लिए चाहिए रहता है, बहुत सारे लोग सिर्फ स्टार्ट कर रहे होते हैं तो उनको कम बजट में अच्छी सर्विस चाहिए रहती है। In that case you can use this, लेकिन बैकअप अपना सेपरेट रखो, in case you never know, company कभी भी कहीं भी जा सकती है, तो बैकअप हमेशा एक सेपरेट जगह पे रखो। और जो नेम चीप जो लोग पहले यूज़ करते थे शेयर्ड होस्टिंग में, क्योंकि वो सस्ती थी टेस्टिंग के लिए, instead of Namecheap now you can use this. तो स्टार्टिंग के लिए आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो, और एक बार जब आपकी वेबसाइट से पैसे आने शुरू हो जाए देन यू कैन डिसाइड कि आपको SiteCountry पर ही रहना है कि स्विच करना है। क्या आप लोग वैसे SiteCountry use कर रहे हो? अगर कर रहे हो तो do let me know कि अभी तक का आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है। और एक और सिनेरियो है जहाँ पे इसका यूज़ किया जा सकता है, वो है जो इनके एलीट प्लान, उस पर अगर आपको हैवी ट्रैफिक आ रही है आपकी वेबसाइट के ऊपर, लेकिन वो इतना अच्छा आपको रेवेन्यू नहीं दे रहा है, तो आपको एक ऐसा वेब सर्वर चाहिए जो हैवी ट्रैफिक भी ले ले लेकिन बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं हो, तो फिर आप लोग एलीट प्लान की तरफ देख सकते हो। हालांकि मेरे एक्सपीरियंस में उसका जो uptime था वो कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन कम बजट में आपको हैवी ट्रैफिक के लिए चाहिए तो फिर आप लोग इसकी तरफ देख सकते हो।
So that is it for this one. अगर आपके पास कुछ क्वेश्चंस है तो आप लोग मुझसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको थम्स अप भी दे सकते हैं। So that is it and I will see you guys in the next one. Good bye.